AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं कि R O A R O exam latest update, तो क्या है अपडेट उसको देखते हैं। UP B.Ed latest news update, Uttar Pradesh जो बीएड परीक्षा है, मैंने एंट्रेंस एग्ज़ाम है, उसके लिए क्या है update. UP triple S C Lekhpal update today, AGTA exam syllabus और यूपी ट्रिपल एस सी में टी पी ई टी क्या है, टी पेट कहने का मतलब क्या है, चलिए इसको देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करो, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को भी शेयर करना न भूलें। चलिए अपडेट देखते हैं। ये देखिए, आज के पेपर में बहुत प्रमुखता से छाई खबर, R O A R O paper मामले में केस दर्ज, 128 प्रश्नों के लीक होने के मिले साक्ष्य। हालांकि आर ओ ए आर ओ भर्ती परीक्षा जो है वह रद्द कर दी गई है। इसके पहले आयोग यही कह रहा था कि अभी हम जांच कर रहे हैं। हालांकि जांच में अब 128 प्रश्नों के लीक होने के उसे साक्ष्य मिले हैं। प्रयागराज की न्यूज़ है। देखिए, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आर ओ ए आर ओ परीक्षा के पेपर लीक मामले में आयोग सचिव अशोक कुमार सिंह की तहरीर पर सिविल लाइंस थाने में मुकदमा दर्ज कराया गया है। प्रारंभिक जांच में कुल 128 प्रश्नों के लीक होने के साक्ष्य मिले हैं। सचिव के तहरीर सचिव ने तहरीर देकर बताया है कि 11 फरवरी को दो पालियों में परीक्षा हुई थी। प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य अध्ययन और द्वितीय प्रश्न पत्र सामान्य हिंदी के 128 सवाल परीक्षा शुरू होने के पहले ही सार्वजनिक होने की सूचना सोशल मीडिया और अन्य माध्यमों से मिली। आयोग को अब तक मिले प्रत्यावेदन और साक्ष्यों से यह जानकारी मिली कि प्रथम प्रश्न पत्र के 103 और द्वितीय प्रश्न पत्र के 25 प्रश्न परीक्षा शुरू होने के पहले सार्वजनिक हो गए। सचिव के मुताबिक इन साक्ष्यों के तकनीकी सत्यापन व संपूर्ण प्रकरण की गहन विवेचना जरूरी है। ऐसे में रिपोर्ट दर्ज कर कार्रवाई की जाए। और सिविल लाइंस थाना प्रभारी रामाश्रय यादव ने बताया कि तहरीर के आधार पर रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है। बी और सी सीरीज के प्रश्न पत्र से खाते हैं मेल, कहने का मतलब जो 128 प्रश्न लीक हुए वह जो प्रश्न पत्र की सीरीज बी और सी है उससे मेल खा रहे थे। सचिव की ओर से बताया गया कि प्रथम और द्वितीय दोनों प्रश्न पत्र के जो प्रश्न व उत्तर परीक्षा पूर्ण पूर्व सार्वजनिक हुए उनमें से कोई सीरीज अंकित नहीं है। हालांकि सीरीज अंकित नहीं है, हालांकि सामान्य अध्ययन के 103 प्रश्न बी सीरीज के प्रश्न पत्र से मेल खाते हैं। इसी तरह सामान्य हिंदी के 25 प्रश्न सी सीरीज के प्रश्न पत्र से मेल खाते हैं। हालांकि ये आर ओ ए आर ओ की रही लेटेस्ट अपडेट की जांच इसकी जो है पुख्ता चल रही है और उम्मीद है कि जल्द ही इस पर माने परीक्षा की तिथि भी संभावित हो घोषित होने की, और अगली जो भी डेट होगी उस पर परीक्षा बिल्कुल कड़ाई के साथ होगी, पारदर्शी ढंग से होगी। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली है कि UP B.Ed latest news update. तो बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए अब सात अप्रैल तक भर सकेंगे फॉर्म। कहने का मतलब जो भी अभ्यर्थी बीएड करना चाह रहे हैं उनके लिए डेट जो है बढ़ा दी गई है। कब तक की? शासन ने बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन की तिथि बढ़ा दी है। छात्र छात्राएं अब बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर सात अप्रैल तक फॉर्म भर सकेंगे। इकतीस मार्च तक फॉर्म भरने में कोई विलंब शुल्क नहीं लगेगा। इस बार भी बीयू प्रदेश में बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा करा रहा है, माने बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी। इसके लिए आवेदन की तिथि दस फरवरी से शुरू हुई थी। छात्र छात्राओं को फॉर्म भरने के लिए दस मार्च तक का समय दिया गया था, मगर आवेदन कम आए आने और प्रदेश के विश्वविद्यालयों में अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं चलने के कारण बीयू ने शासन को पत्र लिखा था और एक महीने के लिए आवेदन तिथि बढ़ाने की मांग की थी। तो इस प्रकार से कहने का मतलब जो भी अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं उनके लिए ये गुड न्यूज़ है कि डेट बढ़ी हुई है। हालांकि उत्तर प्रदेश में अब बीएड कौन करना चाहे अच्छी तरह सब जान रहे हैं। यहाँ तो शिक्षक की कोई भर्ती नहीं, केवल बस बीएड कर लीजिए, डीएलएड कर लीजिए, बस इतना ही है। वैकेंसी के नाम पर कोई वैकेंसी नहीं, सभी वैकेंसियाँ फुल हैं। यहाँ तो यही है। अभी तक शिक्षा जो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग है अभी वो पूर्ण रूप से क्रियान्वित रूप में भी नहीं आया हुआ है। तो यह है उत्तर प्रदेश फिलहाल। और अब जहाँ भी कोई कोई भी लोग बीएड करना भी चाहते हैं तो अब चार वर्षीय बीएड की मांग हो रही है, तो आखिर में दो वर्षीय बीएड करने से क्या फ़ायदा। फिलहाल जो भी करना चाहें उनके लिए कोई बात नहीं है, लेकिन नेप 2020 के तहत यही अनुमान लगाया जा रहा है कि बीएड भी अगर किया जाए तो चार वर्षीय। फिलहाल आगे देखते हैं।
प्राविधिक सहायक के तीन हज़ार चार सौ छियालीस पदों के लिए एक मई से आवेदन। कृषि विभाग वही माने यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से जो गुड न्यूज़ है कि कल देर शाम जो है AGTA मीन्स कृषि प्राविधिक सहायक समूह ग की भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया। उसी की न्यूज़ है कि कृषि विभाग में प्राविधिक सहायक ग्रुप सी के तीन हज़ार चार सौ छियालीस पदों पर भर्ती हो गया। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सोमवार को इसका विज्ञापन जारी कर दिया। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन एक मई से किया जा सकेगा। आवेदन की अंतिम तिथि इकतीस मई है। शुल्क समायोजन आवेदन की आवेदन में संशोधन सात जून तक होंगे। भर्ती के लिए पीईटी 2023 में शामिल अभ्यर्थी ही आवेदन के लिए योग्य होंगे। आयोग के सचिव AWANEESH सक्सेना ने बताया कि न्यायालय के आदेश के क्रम में दो हज़ार तीन सौ चौरासी अभ्यर्थी इनकी सूची वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। सीधे दूसरे चरण में शामिल होंगे और आयु में शिथिलता दी जाएगी। इन अभ्यर्थियों को लेटरल एंट्री दी जाएगी। इसकी विस्तृत जानकारी आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। अन्य अभ्यर्थी पी पीईटी नंबर से सीधे आवेदन कर सकेंगे। सभी वर्ग के अभ्यर्थियों को पच्चीस रुपये आवेदन शुल्क देना होगा। मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट होने पर अलग से शुल्क देना होगा। उन्होंने कहा कि अभ्यर्थी जिस आरक्षण व आयु में छूट लाभ चाहते हैं उसके प्रमाण पत्र आवेदन की तिथि तक प्राप्त कर लें। तो ये AGTA की वैकेंसी के बारे में है। हालांकि AGTA में जो टीपीईटी की बात की गई है, तो टीपीईटी क्या है, वो जो है जो याची जिनको लाभ मिला है तो उनके लिए जिन्हें माने पेट 2023 से छूट दी गई है, उनके लिए आयोग जो है 20 मार्च से 20 अप्रैल के बीच जो है टीपीईटी के लिए माने टेम्परेरी पीटी के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर अलाउ करेगा और उसी नंबर के आधार पर वो मुख्य फॉर्म भर सकेंगे। तो ये है यूपी ट्रिपल एस सी की जो तरफ से जारी AGTA का सिलेबस के आधार पर जो पूछा जा रहा है, क्या क्या आ रहा है, क्वेश्चन देख लीजिए। फसल विज्ञान 25 क्वेश्चन होंगे 25 अंक के। वहीं जैव तकनीकी, पादप प्रजनन व क्रॉप फिजियोलॉजी 10 प्रश्न 10 अंक के। मृदा एवं जल प्रबंधन से जो है 15 प्रश्न 15 अंक के। कृषि प्रसार से 5 प्रश्न 5 अंक के। कृषि योजनाएं इससे जो है पाँच प्रश्न पाँच अंक के, पशुपालन एवं दुग्ध विकास से भी पाँच प्रश्न पाँच अंक के। इस प्रकार से कुल पैंसठ प्रश्न केवल सब्जेक्टिव हैं एग्री मनी एग्रीकल्चर से, कृषि से। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है फिलहाल। और साथ में दूसरा भाग जो है वो कंप्यूटर सूचना प्रौद्योगिकी की अवधारणाओं एवं इस क्षेत्र में समसामयिक प्रौद्योगिकी विकास एवं नवाचार पर ज्ञान। तो इससे केवल पंद्रह प्रश्न होंगे, पंद्रह अंक के। वहीं उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित सामान्य जानकारी, तो इससे बीस प्रश्न होंगे, बीस अंक के। कुल कहने का मतलब पैंतीस प्रश्न जो है कंप्यूटर और जीएस को लेकर हैं। उसके अलावा पैंसठ प्रश्न जो है वह केवल एग्रीकल्चर से। परीक्षा की समयावधि जो होगी वो दो घंटे की होगी और प्रश्नों की संख्या कुल सौ होगी और साथ में ऋणात्मक अंक भी माने निगेटिव मार्किंग भी लागू है, मीन्स पच्चीस प्रतिशत अर्थात एक बटा चार की निगेटिव मार्किंग भी प्रभावी रहेगी। तो ये थी agta की सिलेबस। ये देखिए फसल विज्ञान से क्या क्या टॉपिक है, जैव तकनीकी, पादप प्रजनन एवं क्रॉप फिजियोलॉजी, मृदा एवं जल प्रबंधन है, कृषि प्रसार है, कृषि अर्थशास्त्र एवं योजनाएं, पशु पालन एवं दुग्ध विकास से, उसके अलावा कंप्यूटर से रिलेटेड, और ये उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित जो भी सामान्य जानकारी है उसका सिलेबस है। वहीं यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती की अपडेट की बात कर लें तो इसमें जो है हालांकि जो नवचयनित अभ्यर्थी हैं उनकी कोशिश लगातार जारी है कि वो जो भी कोर्ट में माने रिट दायर किए हैं उनसे रिट वापस लेने की बात पर लगे हुए हैं। हालांकि कुछ लोगों से सफलता में मिली है और कुछ लोग अपने रिट पर अभी भी कायम हैं। हालांकि रिट से कुछ होने वाला नहीं है, जो भी नवचयनित लेखपाल अभ्यर्थी हैं वो बिल्कुल परेशान न हो, उनको जल्द ही निर्णय मिलने वाला है। क्योंकि वैसे भी 22 मार्च को सुप्रीम कोर्ट के अनुसार जो है माने सुनवाई है, उस दिन सब कुछ भला भला हो जाएगा। ज्वाइनिंग कोई काट नहीं सकता, ज्वाइनिंग आपको पक्का है, मिलनी है तो मिलनी है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट कोई अपडेट मिलती है तो पुनः आपके समक्ष होगी। तो चैनल पर ये नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों को शेयर करना न भूलें। Okay, thank you.